नमस्कार दोस्तों, आपके लिए बहुत सरल सवाल लाए। सवाल करा रैखिक समीकरण युग्म एक्स प्लस वाई बराबर दस, एक्स माइनस वाई बराबर चार का हल है और ऑप्शन दिए हुए हैं। तो चलिए इनको लगाना सीधे चालू करते हैं। एक्स प्लस वाई बराबर दस समीकरण एक और एक्स माइनस वाई बराबर चार समीकरण दो। हमेशा याद रखो, यदि संख्याएं बराबर हो तो संख्याएं दोनों में बराबर हैं और चिन्ह अपोजिट हो तो उसको लिख देते हैं जोड़ने पर। जोड़ने पर यानी समीकरण एक और दो को जोड़ने पर लिख देते हैं। तो जोड़ने पर ये तो एक एक्स एक एक्स हो जाएगा दो एक्स और एक बाई से एक बाई कम हो जाएगी, दस और चार और चौदह हो जाएंगे, दो से काटेंगे दो सत्ते चौदह हो जाएंगे, यानी एक्स बराबर आ गया सात। अब एक्स का मान समीकरण किस में रखना चाहते हो, एक में रख दो। समीकरण एक में रखने पर हो गया। समीकरण एक ये है, x की जगह रख दो मान सात प्लस में बाई ऐसे ही रहेगा, बराबर में दस रहेगा, ये सात इधर आ जाएगा तो बाई तो दस माइनस का सात हो जाएगा और दस में से सात गए बचेगा कितना, तीन, बाई बराबर तीन हो गया। यानी कि अतः हमारा x बराबर सात और y बराबर तीन आ चुका है, जो कि ऑप्शन में कहाँ है, x बराबर सात ये कैंसिल हो गया, x बराबर सात y बराबर तीन, यानी हमारा ऑप्शन बी सही हो गया। सवाल बहुत सरल है, थोड़ा सा ट्रिकी है। x बराबर a कॉमा y बराबर दो, समीकरण x प्लस चार बराबर x प्लस वाई बराबर चार का एक हल है, तब a का मान एक होगा। कह रहा है एक होगा, बताइए सत्य है असत्य है, दोनों है या इनमें से कोई नहीं है। तो ध्यान रखिए अगर किसी का मान होता है तो उसमें रख देते हैं। तो समीकरण हमारे पास है समीकरण x प्लस वाई बराबर चार, तो लिख दो x बराबर a y बराबर दो, समीकरण एक, इसको एक मान लो, में रखने पर। क्यों ये रखने पर है, क्योंकि ये कह रहा है इसका हल है, इसीलिए हमेशा कभी भी कहे उसका हल है तो उसको मान रख दिया करो। तो x जगह पर ये a है, ठीक है, x जगह पर a और y की जगह पर दो रखा, बराबर में चार रखा, तो दो इधर जाएगा तो चार, दो इधर गया तो माइनस का दो हो गया, और चार में से दो गया तो दो बचेगा। अब a का मान आ रहा है हमारा दो, जबकि प्रश्न कह रहा है कि a बराबर एक होगा, तो बताइए सत्य या असत्य, तो ये सत्य नहीं है, ये असत्य है। हमारा ऑप्शन बी सत्य हो गया। तो बहुत सरल था ना सवाल, ये बहुत सरल था। तो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।